तो कल मैंने जो kamini जी हैं उनका लाइव देखा, उसके पहले nikki का भी वीडियो देखा था, kamini जी का भी वीडियो देखा था, लेकिन उन लोग के वीडियो में कुछ भी नहीं था ऐसा कि जिस पे इतना बड़ा दोनों देवरानी जेठानी को हेट मिला। किस चीज़ पे हेट मिला ये भी मैं आपको बताती हूँ। वैसे तो बहुत लोग को पता होगा, लेकिन बहुत लोग को नहीं पता होगा, तो वो लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पे मैं मनीषा के बारे में बात करने वाली हूँ। तो कल था जिउतिया का व्रत, यूपी साइड बिहार साइड बहुत जगह ये व्रत का बहुत मानता है और जिसको बेटा रहता है वही ये पूजा करता है। तो यहाँ पे एक जो प्रथा चला आ रहा है ना हमारे समाज में कि जो जिसको लड़का रहेगा, ज़्यादातर का व्रत करके जो भी व्रत रहता है सिर्फ लड़कों के लिए ही रहता है, लड़कियों के लिए आज तक तो मैंने कोई व्रत नहीं देखा है। यहाँ तक जो पत्नियाँ भी रहती हैं वो पति के लिए, तो वो ये चीज़ चलते आया है। तो जिउतिया व्रत तो बेटे के लिए किया जाता है। तो यहाँ वहाँ पे देखी मैं ब्लॉग में nikki के, तो देखो कोई भी इंसान इमोशनल हो जाता है कि अभी मेरा बेटा रहता तो मैं भी ये व्रत करती, मैं भी पूजा करती, ऐसे इंसान सोचता है। या nikki के साथ जो अभी रिसेंटली में हादसा हुआ था, उसका बेबी खो दी थी अपना, देखो इतना जल्दी कोई भी इंसान अपना गम नहीं भूल सकता, तो उसको ये सब चीज़ें याद आ रही थी। और nikki ने वो पोस्ट भी डाला था ना, उसके पहले ही मैं समझ गई थी कि नि-, nikki क्यों रो रही है। तो nikki को पुरानी बातें याद आने लगी थी, जिसके वजह से वो भावुक होकर अपनी सासू माँ को पकड़ के रो रही थी। सिंपल सी बात है यार कि कोई भी ऐसे फंक्शन या कुछ भी घर में पड़ता है तो इंसान रोता है। तो मैं तो ये nikki को बोलूँगी तुमको कम से कम भगवान बेटी तो दी है, और nikki अपनी बेटी से बहुत खुश है। समझ लो nikki की बेटी लकी चाम है और nikki बहुत ज़्यादा इमोशनल है, मेरे हिसाब से लगता है ना वो बहुत ज़्यादा इमोशनल, क्योंकि हमेशा कूदने वाला हंसने वाला इंसान अंदर से इमोशनल बहुत ज़्यादा होता है। अब वहीं पे उनकी देवरानी भी पूजा पाठ कर रही थी, क्योंकि उनको बेटा है धनुआ, जहाँ की kamini ने कभी भी, अ, अपने बेटे और nikki की बेटी में कभी भी मेरे हिसाब से कभी भी भेदभाव नहीं किया है, बराबर से उनके घर में बच्चों को प्यार किया जाता है, ये चीज़ तो बहुत अच्छा लगता है। तो nikki, nikki का रोना देख के kamini को इतना लंबा चौड़ा हेट कमेंट आता है, जो मैं स्क्रीन पे लगा दूंगी। तो उसमें लिखा था, मैं छोटे में शॉर्ट में बता देती हूँ, उसमें ये लिखा था कि nikki का बच्चा तुम्हारे वजह से खो दी और controversy करा करा के करा करा के उस मतलब जो भी है कि तुम्हारे वजह से nikki का बच्चा नहीं रहा, इतना controversy की, उसको इतना मेंटली टॉर्चर की, फलाना फलाना चीज़ें nikki के वो nikki को लेके kamini पे सारे आरोप थोप दिए गए। अब यहाँ पे मुझे एक बात नहीं समझ आई, controversy तो लगभग मेरे हिसाब से छः महीने पहले controversy हुआ था। nikki का प्रेगनेंसी तीन से चार महीना पहले हुआ था, चार पाँच महीने। वो controversy के बाद निक्की का प्रेगनेंसी होता। अगर kamini के मन में कुछ ऐसा रहता कि निक्की का बच्चा खराब करना वाना है या निक्की को मेंटली टॉर्चर करना है, तो ये चीज़ प्रेगनेंसी के बाद का निक्की और kamini एक दूसरे के साथ फाइट करते। लेकिन यहाँ प्रेगनेंसी के पहले kamini और निक्की का controversy स्टार्ट हो गया था, तो kamini का थोड़ी ना पता था कि निक्की कंसीव करने वाली है। और kamini को कंसीव होने के बाद भी निक्की ने नहीं बताया ऐसा कुछ कि भाई मैं कंसीव कर चुकी हूँ, मैं प्रेग्नेंट हूँ। अगर शायद kamini बताती तो निक्की को वो मेंटली टॉर्चर नहीं करती मेरे हिसाब से कोई, क्योंकि इतना भी बड़ा कोई इंसान दुनिया में कोई भी नहीं पापी होता है कि एक प्रेग्नेंट वुमेन को कोई भी ऐसा दे। और अगर प्रेगनेंसी का बात ये है कि निक्की को kamini ने टॉर्चर किया तो प्रेगनेंसी होने का सवाल ही नहीं होता। चलो निक्की को पहली बार भी ऐसे ही प्रेगनेंसी हुआ था जो नहीं रुका बच्चा, क्योंकि निक्की का थोड़ा कुछ प्रॉब्लम है, मेडिकल इशू रहता है इंसान का उस टाइम। तो क्या उस टाइम आप लोग सोचो ना, क्या उस टाइम kamini ने निक्की को मेंटली टॉर्चर किया था? नहीं, क्योंकि धनवी के टाइम भी kamini ने बहुत संभाला था निक्की को वीडियो, और खुद निक्की ने भी बोला था पूरे फैमिली में, क्योंकि देखो माहौल जब घर का अच्छा रहता है ना तो ऐसा किसी के मन में नहीं रहेगा किसी को कोई परेशान करे। अब ये बात देखो किसी को भी बहुत हर्ट कर जाएगी, तो उस पर kamini ने एक लाइव करती है और जिस पर kamini ने अपनी बात रखी और सही भी बोली, भाई तुम क्या जानती हो, और उसने kamini को उस लेडी ने बद्दुआ भी दिया कि तुमको तुम्हारा बेटा तुमको सबक सिखाएगा, ब्ला ब्ला, बहुत सी चीज़ें kamini को उस औरत ने बद्दुआ दी। और निक्की को बेटा होगा तब तुमको पता चलेगा, तब तुम्हारा मुंह बंद होगा, तुमको बहुत बद्दुआएं दी गई, जो देखो सही नहीं है। सोशल मीडिया पर अगर आप किसी को ब्लॉग देख रहे हो, किसी का वीडियो देख रहे हो, आपको हक है कमेंट करने का, लेकिन इतना भी हक नहीं है कि किसी का एकदम इतना कर दो कि अंदर से इंसान रो दे, तो वो आपको पाप लगेगा सामने वाले को। तो यहाँ पे kamini ने जवाब दिया कि जो बोल रही हैं आपकी निक्की को बेटा होगा, तो kamini तो खुद बोल रही हैं कि मैं बोल रही हूँ कि निक्की को बेटा होगा। देखो मनमुटाव अपने जगह है, लेकिन कभी भी इतना कोई नहीं है कि अपने परिवार के लिए गलत सोचेगा। और निक्की को मैं, मुझे नहीं लगता कि निक्की को बेटा नहीं है, धनुआ भी उनका बेटा है। एक रीत रिवाज के हिसाब से निक्की ने पूजा नहीं किया, वो अलग बात है। लेकिन यहाँ पे मुझे एक बात समझ, जिसको समझ लो बच्चे ही नहीं हैं, उनके मन पे क्या बीतती होगी। इस चीज़ से देखो आजकल प्रेगनेंसी से बहुत लोग जूझ रहे हैं। अब इस चीज़ का मुद्दा बना के निक्की के ब्लॉग पे आ रहा है कमेंट कि निक्की को कि तुम kamini से जलती हो, kamini को बेटा है जिसकी वजह से तुम जल रही हो, तुमको बेटी है तुम्हारे, जिस, जिसका कि निक्की ने एकदम प्रूफ भी दे दिया था कि उसको बेटा ही था।
और कुछ मेडिकल इशू की वजह से वो बच्चा नहीं रख पाई। लेकिन अभी भी निक्की को टॉन्ट मारने में या उसको टॉर्चर करने में कोई भी कमी नहीं छोड़ रहा है। तो निक्की को कमेंट किया जा रहा है कि तुमको लड़की थी ना, इसकी वजह से तुमने ऐसी हरकत की, बच्चा नहीं रखी, मैं सब जानती हूँ। तो जैसे लगता है वो लोग भगवान हैं। तो देखो, किसी का मानसिकता कोई भी नहीं बदल सकता, कोई भी कितना भी सफाई दे इस सोशल मीडिया पे। तो यहाँ पे निक्की ने कहा कि भाई ब्लॉग डाला कि निक्की ने कहा कि भाई मैं थोड़ा इमोशनल हो गई थी, मुझे सारी चीज़ें याद आ रही थी, लेकिन जो समझदार था वो पहले ही समझ गया निक्की के रोने पे। और निक्की किसी के खुशी से क्यों जलेगी, फैमिली मानती है, साहब बोलती है, भाभी बोलती है, और बॉन्डिंग देखो अच्छा दिख रहा है। लेकिन आज मैंने मनीषा का ब्लॉग देखा, मनीषा भी काफ़ी उदास है। मनीषा भी प्रेगनेंसी के से जूझ रही है। वैसे आजकल सब कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, मतलब बहुत हो गया है, पता नहीं क्या हो गया है। सौ में से तो मुझे लगता है कि पच्चीस परसेंट यही हो चुका है कि ऐसा ही कुछ मैटर आ रहा है। तो मनीषा भी बहुत उदास थी और मनीषा का उदासी देख के ना कहीं ना कहीं मनीषा ऐसा लगता है ना कोई भी चीज़ खुल के नहीं बोल पाती सोशल मीडिया पे, अंदर ही अंदर वो भी घुटती है किसी चीज़ को लेके। तो देखो जिउतिया था, पूजा पाठ की, भगवान करे उसका भी जल्दी से गोद भगवान भर दे मनीषा का भी, और जिसको जिसको भगवान संतान ना दी है सबको दे, साथ में मुझे भी दे, क्योंकि मनीषा से ज़्यादा टाइम मुझे हो चुका है शादी को। तो देखो इस चीज़ से सब जूझ रहे हैं कहीं ना कहीं। तो मनीषा भी उदास थी और बोल रही थी पता नहीं मुझे आज क्या हो गया है, बहुत रोना आ रहा है अंदर से, भगवान जी के पास बैठी हूँ, आंसू निकल रहा है, लेकिन मैं अपने आप को रोक रही हूँ। तो मनीषा कोई भी चीज़ मुझे नहीं लगता आज तक मनीषा जल्दी वाईटी पे रोक के दिखाई होगी, बहुत वो कंट्रोल अपना इमोशनल को करती है, उसको कोई कुछ बोल भी दे या कह भी दे तो वहाँ से हंस के निकल जाती है। तो मनीषा थोड़ा अपने हेल्थ पे ध्यान दो, बाकी भगवान के ही हाथ में ये सब चीज़ें होता है। मुझे नहीं लगता कि इंसान के हाथ में रहता है, क्योंकि इंसान चाहे तब तो कभी भी कर सकता है, लेकिन सारी चीज़ें भगवान के हाथ में होता है। तो भगवान करे sachin manisha और जितने भी कपल हैं सबकी ज़िंदगी में माँ जिउतिया सबको खुशियाँ दे, और nikku को भी एक बेटा होगा, भगवान करेंगे मुझे भी लड़की लड़का कुछ भी होगा कभी फ्यूचर में। तो चलिए ये थी मेरी प्यारी सी अपडेट, छोटी सी अपडेट। तो हैप्पी जिउतिया।